नमस्कार आप देख रहें लोकमत न्यूज डॉट इन आपके साथ मैं हूँ भारती दिवेदी आज बात बिहार के एक हाई प्रोफाइल सगाई की लालुक्रसाद यादो के बड़े बेटे और बिहार के ex health minister तेजप्रताप यादो ने नई पारी की शुरुवात की है पत्णा के एक five star hotel में तेजप्रताप यादो और ऐश्वर्य राय ने सगाई की है अगले महीने की 12 तारिक को ये दोनों ही शादी के बंदन में बन जाएंगे तेजप्रताप की होने वाली दुलनिया बिहार की एक पावरफुल फैमिली से तालुक रखती है तो आईए आपको बताते हैं कौन है ऐश्वर्या राय एश्वर्या राय बिहार के पूर्व सी एम दरोगा राय की पोती और बिहार के पूर्व मंत्री चंद्रिका प्रसाद राय की बेटी है दरोगा राय बिहार के दसवी मुख्य मंत्री थी वे 16 फरवरी 1970 से लेकर 22 दिसंबर 1970 तक बिहार के मुख्य मंत्री रहे थी आश्वरया के पिता चंद्रिका रह फिलहाल छप्रा जिला के पर्षा विधान सभा से राजत के विधायक है चंद्रिका रह प्रसाद के तीन बच्चे हैं दो बेटी और एक बेटा आश्वरया दूसरे नमबर पर आती है एश्वरय ने अपनी शुर्वाती पढ़ाई पटना के फेमस स्कूल नेट्रोडर्म से की है दिल्ली के दौलत राम कॉलेज से इतिहास में स्नातक किया है और अमिटी इन्वर्सिटी से मास्टर आफ सोशल वर्क में MBA किया है वही तेज प्रता प्यादो लालुक्रसाद यादो के बड़े बेटे हैं और उन्होंने 12 तक की पढ़ाई किये फिलाल तेज प्रता प्यादो बिहार विधान सवा में महुआ के विधायक है इससे पहले वो बिहार के स्वास्त मंतरी का पद संभाल चुके हैं तेज प्रता प्यादो हमेशा ही अपने कॉंट्रोवर्सिल बयान को लेकर सुर्ख्या बटोरते रहते हैं इस हाई प्रोफाईल सगाई के मौके पर दोनों के घर वाले और करीबी रिस्तेदार मौजूद थे सिवाए लालुक्रसाद यादो के सगाई के बंधन में बंधने के बाद तेज प्रताप ने अपने पिता को याद करते हुए एक ट्वीट किया है तेज प्रता प्यादों ने ट्वीट में लिखा है मिस्यू पापा अगले महीने की 12 तारिक को पटना के वेटनरी कॉलिज ग्राउंड में तेजप्रताप यादो की शादी का भव्या आयोजन होने वाला है तेजप्रताप यादो की शादी में कौन-कौन से महमान शामिल होंगे इसकी लिस्ट तैयार हो चुकी है PM से लेकर देश का हर बड़ा नेता तेज प्रताप यादो की शादी में शामिल होने के लिए पटना पहुचेगा लेकिन लालू प्रशाद यादो अपनी बेटे की शादी में मौजुद होंगी या नहीं इस पर संचय बना हुआ है फिलाल लोकमत ने उस टीम की तरफ से तेज प्रताप यादो और एश्वेदे राय को सगाई की बहुत बहुत बढ़ाई हो